प्यारे बच्चों, शुभ प्रभात। आशा है आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। पिछले वीडियो में हमने netajikachashma पाठ का सार पढ़ा। netajikachashma पाठ पढ़ने के बाद कहीं ना कहीं हमें पता लगा कि एक सच्ची देशभक्ति किस प्रकार की होती है और इस देशभक्ति को किस प्रकार से हम निभा सकते हैं। प्रस्तुत पाठ में किस प्रकार हालदार साहब ने, कैप्टन चश्मे वाले ने और छोटे-छोटे बच्चों ने मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा बनाकर लगाया और अपनी देशभक्ति का परिचय दिया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने देशभक्ति के बारे में कुछ लिखा है, इसकी फ़ोटो मैंने बीच में लगाई है, साथ में मैं PDF भी लिंक कर दूंगी, आप उसमें इसको पढ़ सकते हैं। काफ़ी अच्छी बातें उन्होंने बताई हैं। आज का हमारा मुख्य टॉपिक है अभ्यास के प्रश्न उत्तर। पूरा पाठ पढ़ने के बाद, कहानी को समझने के बाद जो अभ्यास के प्रश्न उत्तर हैं वो हमें करने हैं। हमारी बोर्ड की परीक्षा में दो प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। सबसे पहला आपको पठित गद्यांश दे दिया जाएगा। पूरे पाठ में से कोई भी दो या चार लाइनें आपको दे दी जाएंगी, उन लाइनों को आपने पढ़ना है और उसके नीचे जो प्रश्न पूछे जाएंगे उनके उत्तर आपने देने हैं। अभ्यास के प्रश्न उत्तर भी आपने करने हैं, लेकिन जो पठित गद्यांश है वो पाँच नंबर का आएगा। अगर आपने पाठ बहुत ध्यान से पढ़ा है तो आप बड़े आराम से अच्छे नंबर ले सकते हैं। तो पूरे पाठ को पढ़िए और हर एक पंक्ति को अच्छे से पढ़िए, ताकि पठित गद्यांश अगर आपके पेपर में आता है तो उसको आप अच्छे से कर पाते हैं और साथ में अच्छे से नंबर ले पाते हैं। चलिए शुरू करते हैं अभ्यास के प्रश्न उत्तर। सबसे पहला प्रश्न आप देख रहे हैं, सेनानी न होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे?
बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। इसका उत्तर आप इस प्रकार लिख सकते हैं, सेनानी न होते हुए भी चश्मे वाले को लोग कैप्टन इसलिए कहते हैं क्योंकि उनका नाम ही कैप्टन था। वे किसी सेना में कैप्टन के पद पर नहीं थे, ना ही किसी सेना के सिपाही थे, लेकिन फिर भी एक सच्ची देशभक्ति दिखाते हैं। उनको नेताजी की मूर्ति बिना चश्मे के अच्छी नहीं लगती है और उनका जो काम है वो भी चश्मे बेचने का काम है। वो एक फेरी वाले हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर एक बांस की डंडी पर चश्मे लगाकर और एक हाथ में संदूकची लेकर चश्मे बेचते हैं। अपने चश्मों में से ही वो एक चश्मा नेताजी की मूर्ति पर लगा देते हैं। जब कोई ग्राहक उसी चश्मे को अगर खरीदना चाहता है तो वो चश्मा उतार कर बेच देते हैं और दूसरा चश्मा लगा देते हैं। इस प्रकार कैप्टन चश्मे वाले का नाम कैप्टन पड़ गया। वो खुद कैप्टन नहीं थे किसी सेना के, लेकिन फिर भी लोग उसको बड़े प्यार से कैप्टन चश्मे वाला कहकर बुलाते थे और उन्होंने अपनी एक सच्ची देशभक्ति भी दिखाई है, आप देख सकते हैं।
दूसरा प्रश्न है, हालदार साहब ने ड्राइवर को अपने चौराहे पर गाड़ी रोकने के लिए मना किया था, लेकिन बाद में तुरंत रोकने को कहा। इस प्रश्न के तीन भाग हैं, क ख ग। क भाग है, हालदार साहब पहले मायूस क्यों हो गए थे? ख भाग है, मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा क्या उम्मीद जगाता है? और ग भाग है, हालदार साहब इतनी सी बात पर भावुक क्यों हो उठे? ये तीनों ही भाग बहुत महत्वपूर्ण है, बार बार इनको भी पूछा जाता है।
क भाग का उत्तर आप इस प्रकार लिख सकते हैं, हालदार साहब पहले मायूस क्यों हो गए थे? क्योंकि हालदार साहब को पता था कैप्टन चश्मे वाले की मौत हो चुकी है और कैप्टन चश्मे वाला ही नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगाता था। उनकी मौत होने के बाद जब जब वो कस्बे में जाते थे यात्रा करने के लिए तो नेताजी की मूर्ति पर किसी प्रकार का कोई चश्मा नहीं होता था। इसीलिए जब अगली बार वो यात्रा करने जाते हैं तो अपने ड्राइवर से कहते हैं कि चौराहे पर आप गाड़ी नहीं रोकना। और उन्होंने मन ही मन ठान लिया था कि मैं नेताजी की मूर्ति को नहीं देखूँगा, क्योंकि वो नेताजी की मूर्ति को बिना चश्मे के नहीं देखना चाहते थे। इसलिए हालदार साहब मायूस हो जाते हैं। ख भाग का उत्तर आप इस प्रकार लिख सकते हैं, मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा क्या उम्मीद जगाता है? मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा एक नई उम्मीद जगाता है। हालदार साहब को लगा कि मूर्ति पर किसी प्रकार का कोई चश्मा नहीं होगा क्योंकि कैप्टन चश्मे वाले की मौत हो चुकी है, लेकिन जैसे ही वो यात्रा के लिए चौराहे से गुजरते हैं और मूर्ति को देखते हैं तो वो देखते हैं एक सरकंडे का चश्मा उनकी मूर्ति पर लगा हुआ है और अपने मन ही मन सोचते हैं शायद बच्चों ने इसको लगा दिया होगा, और वो अंदर ही अंदर बहुत खुश होते हैं। एक नई उम्मीद उनके मन में जगती है कि जो हमारे बच्चे हैं वो आने वाला भविष्य है और ये भविष्य जो हमारा है, अगर इनके मन में देशभक्ति की भावना है तो ये हमारे देश के लिए बहुत अच्छी बात है। इस प्रकार उनका मन एक नई उम्मीद से भर जाता है। ग भाग का उत्तर, हालदार साहब इतनी सी बात पर भावुक क्यों हो उठे? हालदार साहब एक सच्चे देशभक्त थे। जब भी वो कस्बे से गुजरते थे नेताजी की मूर्ति पर चश्मा देखकर बहुत खुश होते थे और उनको पता था कैप्टन चश्मे वाला ये काम करता है, लेकिन उनकी मौत होने के बाद उनको मूर्ति पर किसी प्रकार का कोई चश्मा दिखाई नहीं देता। दो साल तक वो उस कस्बे में जाते रहते हैं लेकिन किसी प्रकार का कोई चश्मा मूर्ति पर नहीं देखते, इसलिए वो कहीं ना कहीं अंदर से मायूस थे। लेकिन जैसे ही वो दो साल बाद यात्रा पर जाते हैं और मूर्ति पर चश्मा देखते हैं तो बहुत खुश हो जाते हैं। उनके मन में एक नई उम्मीद जगती है और उन्होंने देखा कि मूर्ति पर इस बार सरकंडे का बना हुआ चश्मा है जो शायद बच्चों ने बनाकर लगा दिया है। जो बच्चे आ, हमारे देश का भविष्य हैं, उनके मन में अगर देशभक्ति की भावना है, इस बात को महसूस कर कर वो भावुक हो जाते हैं, उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और साथ ही वो अपनी गाड़ी से उतरकर जो चौराहे पर मूर्ति लगी है उसको एक सल्यूट भी करते हैं। इस तरह से वो भावुक हो जाते हैं।
प्रश्न नंबर तीन, आशय स्पष्ट कीजिए। बार बार सोचते क्या होगा उस कौम का जो अपने देश की खातिर घर गृहस्थी, जवानी, जिंदगी सब कुछ होम देने वालों पर हंसती है और अपने लिए बिकने के मौके ढूंढती है। इस तरह के प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं आपकी परीक्षा में। आशय स्पष्ट कीजिए, काफ़ी बच्चों को समझ नहीं आता आशय स्पष्ट करने का क्या मतलब होता है। तो आशय स्पष्ट करना मतलब जो पंक्ति आपको दी गई है पाठ में से, इस पूरी पंक्ति को आपने अपने शब्दों में एक तरह से इसका भाव लिखना है, इसका अर्थ लिखना है कि इस पंक्ति से आप क्या समझते हैं।
यह पंक्ति उस समय हालदार साहब के मन में आती है जब पान वाले से वो कैप्टन चश्मे वाले के बारे में जानकारी लेते हैं। कैप्टन चश्मे वाला आ, किस तरह का व्यक्ति था ये बताते बताते पान वाला
उसका मजाक उड़ाता है। वो कहता है, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल। इस तरह की वाक्य को सुनकर, इस तरह की भाषा को सुनकर हवलदार साहब को बहुत दुख होता है और मन ही मन वो इन पंक्तियों के बारे में सोचते हैं कि किस प्रकार से हम अपने महापुरुषों का, हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों का, जिन्होंने अपने पूरे जीवन को हमारे देश के लिए कुर्बान कर दिया, होम करना, यहाँ पर जो शब्द है होम देने वालों पर हंसती है, होम देना यानी कि अपने जीवन को न्यौछावर कर देना। उस पर आज भी ऐसे लोग हैं, ऐसी मानसिकता वाले लोग हैं जो महान पुरुषों के बारे में सोचकर उनका मजाक बनाते हैं, उनके बारे में गलत शब्दों का प्रयोग करते हैं और इस तरह की मानसिकता दिखाती है कि किस तरह से हम अपने देश का सम्मान नहीं कर रहे हैं, हमारी देशभक्ति कहीं ना कहीं कम, कमज़ोर पड़ती जा रही है, कम पड़ती जा रही है।
इस तरह की मानसिकता वाले लोग हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। इसी प्रश्न के उत्तर को आज की परिस्थितियों से भी हम जोड़कर देख सकते हैं। लॉकडाउन है पूरे देश में और सरकार और सभी मिलकर हम कोविड नाइन्टीन वायरस के खिलाफ एक जंग छेड़े हुए हैं, एक लड़ाई लड़ रहे हैं ताकि जल्द ही हमें जीत हासिल हो। लेकिन कुछ स्वार्थी लोग, कुछ बीमार मानसिकता वाले लोग अजीब अजीब सी हरकतें कर रहे हैं और नियमों का पालन नहीं कर रहे, उनकी वजह से कहीं ना कहीं जो हमारी जंग है वो कमज़ोर पड़ती जा रही है। तो हर जगह कुछ ना कुछ ऐसे लोग ज़रूर होते हैं, नकारात्मक सोच के लोग होते हैं जो अच्छी बातों को कभी भी अच्छे तरीके से नहीं लेते, हमेशा उनके बारे में गलत सोचते हैं। तो इस तरह की सोच हमें नहीं रखनी चाहिए। प्रश्न नंबर चार है, पान वाले का एक रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए। सबसे पहले तो हम जानते हैं रेखा चित्र क्या होता है। रेखा चित्र, रेखाओं द्वारा खींचा गया चित्र, यानी कि आ, कुछ चित्र ऐसे होते हैं, कुछ पिक्चर्स ऐसी होती है जो हम देखते हैं और देखने के बाद हम पहचान लेते हैं कि ये व्यक्ति इस चित्र में है। लेकिन जो हमारी पाठ्य पुस्तक है उसमें कहीं पर कोई फ़ोटो आप नहीं देखते हैं, लेकिन फिर भी कुछ बातें, कुछ पंक्तियाँ पढ़ने के बाद जिसके बारे में वो बातें लिखी जाती हैं उनका एक चित्र हमारे मानस पटल पर बन जाता है, हमारे मन मस्तिष्क में एक फ़ोटो सी छप जाती है, उसी को हम रेखा चित्र कहते हैं। बहुत सारे लेखक रेखा चित्र लिखने में बहुत माहिर हैं। उन्होंने इतनी अच्छी भाषा के द्वारा, इतने अच्छे वर्णन के द्वारा किसी भी व्यक्ति या वस्तु या स्थान के बारे में एक ऐसा चित्र खींच दिया है जो हमारे मानस पटल पर ना उस चित्र को देखे बिना ही उसके बारे में हम सोचना शुरू कर देते हैं। तो जैसे ही पाठ आपने पढ़ा तो आपने देखा होगा किस भाषा में पान वाले का परिचय दिया गया और वो परिचय जिस प्रकार दिया जाता है तो पढ़ने के बाद ही, क्योंकि हमने पान वाले को देखा नहीं है, उसकी फ़ोटो नहीं देखी है, लेकिन पढ़ने के बाद ही हमारे मन में एक चित्र बन जाता है। तो इसी तरह की भाषा से जो चित्र खींचे जाते हैं उनको हम रेखा चित्र कहते हैं। तो आपने इसका उत्तर लिखना है और ये भी सारे ही प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं, कुल पांच अभ्यास के प्रश्न हैं और बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। पान वाले का एक रेखा चित्र प्रस्तुत कीजिए, तो ये बड़ा ही आसान है और पूरा पाठ आपने पढ़ा है, इसका उत्तर आप इस प्रकार लिख सकते हैं। पान वाले की दुकान चौराहे पर नेताजी की मूर्ति के सामने ही थी। पान वाले का रंग काला था, वह शरीर से मोटा था, उसकी आँखें बातें करते हुए ऐसी लगती थी जैसे हंस रही है, उसकी तोंद बाहर निकली हुई थी। जब भी किसी बात पर वो हंसता था तो उसकी तोंद गेंद की तरह ऊपर नीचे उछलती थी। वह स्वभाव से बड़ा खुश मिजाज था। बार बार पान खाने की वजह से उसके दांत लाल और काले हो गए थे। वह कोई भी बात करने से पहले मुँह में रखे पान को नीचे थूकता था। उसकी थूकने की आदत बार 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 बन चुकी थी इस तरह की आदत उसकी। पान वाले के पास हर किसी को पूरी जान, हर किसी की पूरी जानकारी रहती थी, जिसे वह बड़े रसीले अंदाज से दूसरों के सामने प्रस्तुत करता था। तो ये सारी जो पंक्तियाँ हैं जो हमने अभी अभी देखी, इन पंक्तियों के माध्यम से हमें लगता है कि पान वाला का एक जो चित्र है वो हमारे मन में बन गया है। तो इस तरह से पूरी बातें आप इसमें लिखेंगे। प्रश्न नंबर पाँच, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल। कैप्टन के प्रति पान वाले की इस टिप्पणी पर अपनी प्रतिक्रिया लिखिए। अब यहाँ पर आपसे अपनी प्रतिक्रिया पूछा गया है। पाठ में जिस तरह की पंक्ति का प्रयोग किया गया है और जिस तरह की भाषा आप इसमें देख रहे हैं, एक तरह से मजाक बनाने की भाषा है, तो आप इस तरह की टिप्पणियों के बारे में क्या प्रतिक्रिया करेंगे, अपने शब्दों में आपने लिखना है। और आप पेपर में देखेंगे बच्चे कि बहुत सारे सवाल ऐसे होते हैं जिसमें आपसे पूछा जाता है अपने शब्दों में लिखिए, आपके हिसाब से उत्तर लिखिए, तो वहाँ पर आपको अपनी सोच और समझ के हिसाब से उत्तर लिखना होता है और जितना आप खुद सोच कर समझ कर उत्तर लिखते हैं उतने ही बेहतर आपको नंबर भी मिलते हैं। तो इसकी प्रति, इस पर क्या प्रतिक्रिया है, हर बच्चे का उत्तर इसका अलग होगा, आप अपने हिसाब से इसकी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। मैं इस पर इस तरह से प्रतिक्रिया देती हूँ कि वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल। पान वाले की इस पंक्ति पर हमें बड़ा ही गुस्सा आता है क्योंकि इस तरह की मानसिकता वाले लोग हमारे समाज में आज भी हैं जो किसी का मजाक बनाने से कभी भी पीछे नहीं हटते हैं। वो हर छोटी-छोटी बात का मजाक बनाते हैं, साथ ही ऐसे संवेदनशील मुद्दों का भी मजाक बनाते हैं जिसमें कहीं पर भी मजाक के लिए कोई जगह नहीं होती। कैप्टन चश्मे वाला एक गरीब व्यक्ति है, बूढ़ा व्यक्ति है, वो एक पैर से लंगड़ा है, उसका एक पैर नहीं है, अपनी आजीविका कमाने के लिए वो इतनी मेहनत करता है और फिर भी उसके मन में एक सच्ची देशभक्ति है। वो मूर्ति पर चश्मा हर रोज़ बदलता है, उसको नेताजी की मूर्ति बिना चश्मे के अच्छी नहीं लगती और इतना अच्छा काम करने के बाद भी पान वाले जैसे व्यक्ति उसका मजाक बनाते हैं। और इस तरह की मानसिकता वाले लोग हमारे देश में भी मौजूद हैं। छोटी-छोटी बातों को नकारात्मक तरीके से एक दूसरे के सामने फैलाते हैं और इस तरह से वो अपने देश के लिए एक बहुत बड़ा खतरा भी कह सकते हैं हम उनको। हमारे देश के लिए वो अच्छा नहीं कर सकते, लेकिन बुरा ही हमेशा सोचते हैं।
इस प्रकार से आप अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। साथ में हमने देखा कि पूरे पाठ में से जो हमारा गद्य खंड है, गद्य खंड में हर एक पाठ में से दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो आपका पठित गद्यांश होता है जिसमें से जो पाठ आपने पढ़ा है उसी में कुछ पंक्तियाँ दी जाती हैं, गद्यांश दिया जाता है, उसको पढ़ने के बाद उसके नीचे प्रश्न उत्तर आपको लिखने होते हैं, जो पाँच नंबर के लिए आता है। साथ ही जो पूरे पाठ हैं, गद्य गद्य खंड में जो पूरे पाठ हैं उनमें से आपको कुछ प्रश्न दिए जाते हैं और दो दो नंबर के हिसाब से आपको उसके उत्तर लिखने होते हैं। तो पठित गद्यांश के लिए भी आप तैयारी करेंगे, पाठ को, पूरे पाठ को अच्छे से पढ़ेंगे, हर एक पंक्ति को अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है परीक्षा में जो गद्यांश हमें दिया जाता है उसमें जो पंक्तियाँ लिखी जाती है वो हमें ध्यान नहीं आती, क्योंकि पूरी कहानी को याद करना आसान है लेकिन हर एक पंक्ति का ध्यान रखना मुश्किल हो जाता है कि कौन से पाठ में से पंक्ति आई है। तो अगर पूरे पाठ को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो पठित गद्यांश आप बड़े आराम से कर सकते हैं और साथ ही अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर भी आप करेंगे। एक बात और बताना चाहूँगी बच्चों, ज़रूरी नहीं अभ्यास के प्रश्नों के उत्तर ही आपने लिखने हैं। कुछ ऐसे सवाल होते हैं जो पूरे पाठ से संबंधित होते हैं, लेकिन हमारी जो पाठ्य पुस्तक होती है उसमें पीछे उन प्रश्नों का कहीं पर भी जिक्र नहीं किया जाता। तो आप पूरे पाठ को बहुत ध्यान से पढ़िए, हर एक पंक्ति को ध्यान से पढ़िए, हर एक घटना आपको याद होनी चाहिए। इस तरह से अगर आप पढ़ेंगे तो जो हमारे पठित गद्यांश है और साथ में प्रश्न अगर कहीं से भी आता है, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, कहीं से भी आता है तो आप उसको बड़े अच्छे से हल कर पाएंगे। क्योंकि पाठ की हर एक छोटी छोटी बातें अगर आपको ध्यान रहती है तो आपको ये डर नहीं रहता कि जो हमारा प्रश्न है पता नहीं कहाँ से आ गया, बुक के पीछे तो ये प्रश्न नहीं दिया गया था। तो यही है कि आप पाठ को बहुत अच्छे से पढ़िए और अच्छे से आप लगे रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए पाठ के साथ, कुछ नई बातों के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए और अपने आप को व्यस्त रखिए, क्योंकि जब हम खाली रहते हैं तो हम अजीब अजीब सी बातें सोचते हैं। कहते हैं ना, मुहावरा भी है, खाली दिमाग शैतान का घर। और जब हम अपने माइंड को ऑक्यूपाई रखते हैं, अपने माइंड को किसी किसी चीज़ों में बिजी रखते हैं, व्यस्त रखते हैं, तो हमें जो नेगेटिव थॉट है वो हमारे माइंड में बिल्कुल नहीं आते। तो आप भी अपने आप को व्यस्त रखिए, अपने घरों के काम में अपने आप को व्यस्त रखिए, अपने माता पिता की सहायता कीजिए, साथ साथ अपनी पढ़ाई कीजिए, कुछ नई एक्टिविटीज़ कीजिए। और इसी विचार के साथ आज का वीडियो हम ख़त्म करते हैं। और लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगी प्यारे बच्चों, व्यस्त रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। Thank you very much. प्यारे बच्चों, आप वीडियो के बारे में अपना फीडबैक भी दे सकते हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो भी ज़रूर बताइए, नहीं पसंद आया तो भी ज़रूर बताइए। किसी प्रकार का कोई सवाल आपके दिमाग में है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, अपना फीडबैक आप नीचे वीडियो में लिख सकते हैं, मुझे अच्छा लगेगा। अगर कोई सजेशन है आपका कि कुछ और इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है, कुछ और तरीके से पढ़ाया जा सकता है, तो वो भी आप ज़रूर बताइएगा। ओके, thank you प्यारे बच्चों, थैंक यू वेरी मच।